प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज के हिंदी समाचार बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL RSP में तकनीकी यंत्र विंगों के लिए जलवायु जोखिम और समुत्थान शक्ति पर तकनीकी वार्ता आयोजित। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा समर्थित स्टार्टअप एलडी स्लैग को जैविक खाद में बदला। और SAIL हॉकी एकेडमी के लिए 27 जून से 30 जून 2023 तक कैडेटों का चयन। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के मानव संसाधन विकास केंद्र में 17 जून को भारतीय धातु संस्थान राउरकेला शाखा द्वारा जलवायु जोखिम और समुत्थान शक्ति पर एक तकनीकी वार्ता आयोजित की गई। कार्यपालक निदेशक वर्क्स और अध्यक्ष आईआईएम राउरकेला शाखा के अध्यक्ष श्री एस आर सूर्यवंशी मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित होकर बैठक की अध्यक्षता की। इस अवसर पर Shri P K Satpathy ED P and A भी इस अवसर पर उपस्थित थे। कार्यक्रम में RSP और राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इस अवसर पर बोलते हुए श्री सूर्यवंशी ने कहा कि उद्योगों को विकसित होना होगा और समय की बदलती जरूरतों के अनुकूल अपने आप को ढालना होगा तथा जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों का सामना करने के लिए तदनुसार प्रतिक्रिया देनी होगी ताकि वैश्विक बाजार में इसका अस्तित्व बना रहे। इस अवसर पर आईआईएम के नए आजीवन सदस्यों को भी सम्मानित किया गया। Consultant agency Messrs Ernst and Young की सुश्री अलका उपाध्याय ने जलवायु जोखिम और समुत्थान शक्ति विषय पर प्रस्तुतिकरण किया। इसके तहत जलवायु परिवर्तन को संबोधित करने के लिए दो आयामी दृष्टिकोण, संक्रमण जोखिम और शुद्ध शून्य उत्सर्जन रणनीति एवं भौतिक जोखिम और समुत्थान शक्ति निर्माण पर एक विस्तृत विवरण और स्पष्टीकरण दिया गया। इसके बाद विचार विमर्श सत्र आयोजित किया गया, जहां तकनीकी आर्थिक मापदंडों में सुधार के लिए विचारों का आदान प्रदान किया गया। मुख्य महाप्रबंधक गुणवत्ता और मानव सचिद आईआईएम राउरकेला शाखा श्री आतिश चंद्र सरकार ने सभा का स्वागत किया। महाप्रबंधक आरसीएल श्री आशीष रंजन ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया, जबकि महाप्रबंधक कोक ओवन श्री विश्वजीत मिश्र ने इस कार्यक्रम का संचालन किया।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र का निगमित सामाजिक उत्तरदायित्व सीएसआर विभाग राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान राउरकेला के सहयोग से अपशिष्ट से संपदा, वेस्ट टू वेल्थ और स्वास्थ्य, खेती और पर्यावरण जैसे अन्य सीएसआर केंद्रित क्षेत्रों पर अनुसंधान और विकास पहल के साथ आगे बढ़ रहा है। हाल ही में इसने भारतीय अर्थव्यवस्था को मजबूत करने और कूड़े, कचरे, अन्य अपशिष्ट और स्थानीय संसाधनों का उपयोग करके रोजगार पैदा करने के उद्देश्य से स्टार्टअप ओडिशा, स्टार्टअप इंडिया जैसे सरकार के प्रमुख कार्यक्रम को बढ़ावा देने में अपना हाथ आगे बढ़ाया है। बायोटेज एग्रीनोवेशन प्राइवेट लिमिटेड RSP द्वारा समर्थित एक ऐसा स्टार्टअप है जो स्टार्टअप ओडिशा और स्टार्टअप इंडिया द्वारा मान्यता प्राप्त है। इस कंपनी के संस्थापक निदेशकों डॉक्टर शितरश्मि साहू और सेवानिवृत्त प्रोफेसर मीना कुमारी महाराणा ने बायोटेक्नोलॉजिस्ट, इंजीनियरों और किसानों की एक टीम के साथ मिलकर धान, सब्जियों, फल, फूल, वृक्षों एवं घर के अंदर रखने वाले पौधों के लिए जैविक खाद विकसित करने के लिए इस्पात उद्योग के औद्योगिक अपशिष्ट एलडी स्लैग का सफलतापूर्वक उपयोग किया है। टीम ने अपने अभिनव सोच के साथ पौधे के पोषण, जैव उर्वरक, जैविक खाद और जैव एंजाइम जैसे मूल्यवर्धित उत्पादों के उत्पादन के लिए अपशिष्ट का उपयोग करने का प्रयास किया। उनका उद्देश्य पर्यावरण की दृष्टि से स्थायी तरीके से प्राथमिक और माध्यमिक मैक्रो और माइक्रो पौध पोषण और मिट्टी की कंडीशनर विकसित करना है। इसे कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार 2021 की एक पहल राष्ट्रीय कृषि विकास योजना कृषि और संबद्ध क्षेत्र कायाकल्प के लिए लाभकारी दृष्टिकोण आर के वी वाई रफ्तार से सहायता अनुदान भी प्राप्त हुआ है। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP द्वारा राउरकेला में संचालित SAIL हॉकी अकादमी में कैडेटों के नामांकन के लिए चयन परीक्षण 27 जून से 30 जून 2023 तक बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा। बैटरी टेस्ट में अर्हता प्राप्त करने के लिए उम्मीदवारों की आयु 1 जुलाई 2023 के अनुसार 14 से 16 वर्ष होनी चाहिए। उम्मीदवारों को 26 जून 2023 की शाम Biju Patnaik hockey stadium sector 5 में राउरकेला में अपने भरे हुए आवेदन पत्र और राजपत्रित अधिकारी द्वारा सत्यापित आवश्यक प्रमाण पत्रों, दस्तावेजों की फोटोकॉपी के साथ रिपोर्ट करना है। जन्मतिथि के प्रमाण के लिए मैट्रिकुलेशन प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र जन्म और मृत्यु के रजिस्ट्रार, सक्षम सरकारी प्राधिकरण से आधार कार्ड सहित स्वीकार किया जाएगा। सत्यापन के लिए मूल प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा।
संस्थान, संघ, संयंत्र अधिकतम चार खिलाड़ी पुरुष भेज सकते हैं। चयन ट्रायल के दौरान खिलाड़ियों को राउरकेला में निःशुल्क रहने और खाने की व्यवस्था की जाएगी। अधिक जानकारी के लिए इच्छुक खिलाड़ी RSP के सहायक प्रबंधक क्रीड़ा और एसएचए प्रभारी श्री रघुनंदन पाढ़ी और एसएचए के कोच श्री राजूकांत सैनी से मोबाइल नंबर double eight nine double five zero four seven five one और eight nine one seven four five three six four nine पर संपर्क कर सकते हैं। कैडेटों को एक बार एसएचए के दायरे में आने के बाद यह सुनिश्चित करना होगा कि वे पूरी तरह से खेल पर ही अपना ध्यान केंद्रित करें। कैडेटों को एसएचए द्वारा प्रदान की जाने वाली कुछ सुविधाओं में मुफ्त बोर्डिंग सुविधाएं, मासिक स्टाइपेंड, संतुलित आहार, सुसज्जित आवास, शिक्षा और अत्याधुनिक व्यायामशाला है। निःशुल्क खेल किट, RSP के अस्पताल में मुफ्त चिकित्सा उपचार, स्थानीय स्कूल कॉलेज में शिक्षा के लिए सहायता, प्रशिक्षण अवधि के दौरान बीमा कवरेज और वर्ष में एक बार आने वाले माता-पिता अभिभावकों के लिए बस ट्रेन का किराया कुछ अन्य सुविधाएं हैं। इसके अलावा कैडेटों को कई महत्वपूर्ण राष्ट्रीय स्तर के टूर्नामेंटों में भी खेलने का अवसर मिलेगा, जिससे उन्हें आवश्यक अनुभव प्राप्त होगा। RSP की SAIL हॉकी अकादमी ने न केवल राष्ट्रीय बल्कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी जगत में भी अपनी एक अलग पहचान बनाई है। ओलंपिक कांस्य पदक जीतने वाले भारतीय टीम के उप कप्तान वीरेंद्र लाकड़ा एसएचए के गौरवशाली पूर्व खिलाड़ी हैं। उल्लेखनीय है कि कैडेट बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में एनआईएच के योग्य कोचों के संरक्षण में अपने कौशल को निखारेंगे, जिसे हाल ही में अत्याधुनिक सिंथेटिक टर्फ, सुशोभित गैलरियों और पैवेलियनों, कंप्यूटरीकृत स्प्रिंकलर और एक पुनर्निर्मित बुनियादी संरचनाओं के साथ उन्नत किया गया है। स्टेडियम को FIH category two hockey field certificate भी प्रदान किया गया है, जिससे वह कैटेगरी टू राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंटों के लिए योग्य है। इसी के साथ आज का हिंदी समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।